Hello and Jai Hind student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani, exclusive channel for ICSE board students. Yes, you are and I am live. चलिए दोनों मिलकर के आज फिनिश करते हैं टोपोग्राफिकल मैप्स। हाँ, ये चैप्टर आपके लिए अटमोस्ट इंपॉर्टेंट है और 10 मार्क्स आज आपके मैं पक्के कर जाऊंगा। ये वचन दे रहे हैं कि मैं और आप अगर मिल गए, वहां आपने ध्यान से पढ़ाई की और यहां आपने एक एक चीज जो हमने बोर्ड पे नोट की है उसका सेल्फ नोट्स बनाया। वैसे घबराओ नहीं, नोट्स मैं दे दूंगा, पर जब आप स्वयं बनाते हैं notes, you learn a lot, वो आपकी मेमोरी में ज्यादा देर तक रहता है। तो रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने नोटबुक नहीं ली है तो साथ में नोटबुक ले लो, पेन ले लो और साथ में मेरे नोट्स बनाओ। आज 10 मार्क की गारंटी ज्योग्राफी में यहीं से हो जाएगी, ये मेरा प्रॉमिस है तुम सबसे। अगर इस वीडियो को पूरा देख लिया तो surveymap आपको बुक से, कॉपी से, नोटबुक से कहीं नहीं पढ़ना पड़ेगा, एक शॉट में ही सारा फिनिश कर दूंगा। यस, 10 मार्क्स। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो surveymap या टोपोग्राफिकल मैप्स होता क्या है? पहला क्वेश्चन तो ये आता है। So the word topography is a Greek term. हाँ, टोपोज मतलब होता है प्लेस एंड ग्राफो का मतलब होता है टू ड्रॉ। तो अगर आपने किसी प्लेस को किसी प्लेस को ड्रॉ कर दिया, वैसे तो आप कहेंगे सर हम लोग ड्राइंग बनाते हैं, है ना, तो आपको अर्थ को ड्रॉ करना है। आपने इमेजिन करना है कि आप एक हेलीकॉप्टर में बैठे हैं, हाँ इमेजिन करो, और आप ऊपर जा रहे हो, हेलीकॉप्टर आपका सीधे ऐसे ऊपर जा रहा है, वर्टिकल ऊपर जा रहा है, तो आप ऊपर से जो दृश्य देखेंगे, हाँ सब चीज छोटा छोटा दिखाई देगा, आपका घर छोटा छोटा दिखाई देगा, आपको घर ऐसे ऐसे दिखाई देंगे, हाँ ऐसे बॉक्स बॉक्स दिखाई देंगे, पास पास सटे सटे बॉक्स दिखाई देंगे। क्या कहते हैं, आपको ट्रीज जो है वो ऐसी छोटी छोटी दिखाई देंगी, ऐसे छोटी छोटी ट्रीज दिखाई देंगी, सड़कें पतली सी नैरो सी लेन दिखाई देगी आपको। तो ये जो आप देख रहे होंगे ऊपर से इमेजिन करिए, उसका एक क्या करना है, सिंबल से ड्रॉ कर देना है। This is what is topographical map. अब आप इसकी इंपॉर्टेंस ऐसे समझिए कि इसको टोपोग्राफिकल मैप को surveymap भी कहते हैं, ऑर्डिनेंस मैप भी कहते हैं, क्योंकि पहले जब ब्रिटिशर्स हमारे देश में आए तो उन्होंने पूरे देश को समझने के लिए, यहां के लैंडफॉर्म को, रिलीफ फीचर्स को समझने के लिए एक संस्था बनाई, हाँ सर्वे ऑफ इंडिया, जिसका आज भी हेडक्वार्टर देहरादून में है। तो इस सोसाइटी का, इस संस्था का काम था पूरे देश के एक एक हिस्से का क्या करना, surveymap बनाना। अब आप सोचिए surveymap या टोपोशीट्स इतनी इंपॉर्टेंट है कि अगर किसी गलत आदमी के हाथ लग जाए तो वो एग्जैक्टली उस प्लेस का एक एक प्लेस के लोकेशंस को जानता होगा कि कौन चीज कहां है। इवन ये भी जानता होगा वहां पर फिजिकल फीचर्स कौन से हैं, अर्थात नॉन लिविंग फीचर्स, जैसे वहां पहाड़ हैं, माउंटेन्स है, हिल्स है, ये सब कुछ, मतलब वो फीचर्स जो नॉन लिविंग है, मतलब हिल्स, माउंटेन, रिवर्स, ये सब कुछ इजीली विजिबल होते हैं surveymap में। फिजिकल फीचर्स मतलब, मतलब नेचुरल फीचर्स और कल्चरल फीचर्स अर्थात मैन मेड फीचर्स, जैसे हट्स, हमारे सेटलमेंट, हाँ हम जो बनाते हैं सेटलमेंट्स वो सब, इवन वेल, आपको हर कुछ जो इंसान बना रहा है, हम जो बना रहे हैं उसे कन्वेंशनल सिंबल्स के द्वारा, कुछ सिंबल्स तो मैंने आपके सामने बना दिए हैं, जैसे ये रेड रंग के बॉक्सेस होंगे तो ये आपका सेटलमेंट होगा, हाँ ये सेटलमेंट्स होंगे, घर होंगे। अगर ऐसे रोड होंगे, हाँ ऐसे रोड्स होंगे, स्ट्रीट्स होंगी, वो सब कुछ कल्चरल फीचर्स में आएगा। ये सब surveymap में इजीली विजिबल होता है, आप पहचान भी सकते हैं और इसके सिंबल्स आपको पेपर में दिए रहेंगे। जो आपको surveymap दिया रहेगा आपको सिंबल्स याद नहीं करने हैं। हाँ कुछ कॉमन सिंबल्स मैं याद जरूर करा दूँगा, बट सारे सिंबल्स आपको विथ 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 मीनिंग हाँ पता होना चाहिए, बाकी सिंबल्स दिए रहेंगे आपको, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला टॉपिक जो इसमें आता है वो आता है Grid Reference. हाँ ग्रिड मतलब होता है एक ऐसी लाइंस, एक सेट ऑफ लाइंस जो किसी प्लेस का लोकेशन बताने में मदद करती है। हाँ ग्रिड में तो आप कहेंगे सर एक ही लाइन दिख रही है, ये जो लंबी लंबी लाइन दिख रही है ये वर्टिकल लाइन है। इन वर्टिकल लाइंस को हम लोग कहते हैं eastings. These vertical lines are called as eastings. Easting की पहचान क्या है कि ये वर्टिकल होती हैं। क्या होती है eastings? Eastings are vertical lines, standing lines होती हैं, जैसे आप और मैं खड़े होते हैं, वर्टिकल है। क्यों नाम है सर इसका ईस्टिंग, इस वर्टिकल लाइंस का? इस, इसका नाम ईस्टिंग इसलिए पड़ा है क्योंकि ये ईस्ट की तरफ जाते समय इंक्रीज होती है, इसीलिए इसका नाम है ईस्टिंग। अज्यूम करते हैं, चलिए अज्यूम करते हैं, नंबर देके लिखते हैं कि अगर इस लाइन का नंबर है 20 तो यहां का नंबर होगा 21, यहां का होगा 22, 23, 24 and so on. So it increases eastward. East की दिशा में जाते जाते इसकी वैल्यू इंक्रीज होती है, इसीलिए इस वर्टिकल लाइंस को हम लोग कहते हैं ईस्टिंग्स। तो नॉर्दिंग क्या होती है, आइए नॉर्दिंग देखते हैं। नॉर्दिंग्स आर जस्ट अपोजिट. ये, ये कैसी लाइंस होती हैं? ये हॉरिजॉन्टल लाइंस होती हैं। ये क्या करती हैं? ये टॉप की तरफ जाती हैं, मतलब फ्रॉम बॉटम टू टॉप जाती हैं। आपने दो अलग-अलग कलर से देख लिया नॉर्दिंग्स। अब आप देखिए, आपको पहला नॉर्दिंग दिख रहा है, दूसरा दिख रहा है, तीसरा दिख रहा है and so on. So northing lines जो होती हैं वो कैसी लाइन होती हैं? हॉरिजॉन्टल लाइन होती हैं। नॉर्दिंग्स हमेशा बाद में लिखते हैं, ईस्टिंग पहले लिखते हैं, ठीक है। ईस्टिंग कैसी होती है? ईस्टिंग्स वर्टिकल होती हैं, नॉर्दिंग्स अगेन हॉरिजॉन्टल होती है। चलिए हॉरिजॉन्टल लाइंस, क्लियर है? दोनों का मीनिंग क्लियर है? क्यों इसका नाम नॉर्दिंग है? क्योंकि इट इंक्रीजेज नॉर्थवर्ड, जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं ये इंक्रीज होती नजर आती है, जो का आपको दिखती हुई नजर आ रही है 01, 02, 03 एंड सो ऑन। चलिए अब बात करते हैं फोर फिगर रेफरेंस की। ये फोर फिगर क्या होता है? हाँ भाई, जब हम ईस्टिंग और नॉर्दिंग, दो डिजिट ईस्टिंग का, दो डिजिट नॉर्दिंग का आपको बताएंगे तो क्या बन जाएगा? फोर फिगर बन जाएगा। हाँ हाँ, surveymap जी, surveymap का भी क्लियर पिक्चर आपको अभी दिखा करके आपको एक्सप्लेन करेंगे। चलिए पहले समझते हैं कि ईस्टिंग और नॉर्दिंग कैसे निकालते हैं। इसके लिए आपको थोड़ा स्क्रीन पे ध्यान से देखना पड़ेगा। मैं स्क्रीन को बड़ा कर दे रहा हूं, आप ध्यान से देखिए। चलिए स्क्रीन पर देखेंगे तो आपको एक ग्रिड बड़ा सा दिखाई दे रहा है। ये रहा ग्रिड आपके सामने बड़ा सा। आपके सर्वे शीट में ये रेड रंग की लाइंस होंगी, जो वर्टिकल लाइंस है ईस्टिंग है और जो हॉरिजॉन्टल लाइंस है वो नॉर्दिंग है। अब किसी भी प्लेस को लेट्स अज्यूम करते हैं कि एक सेटलमेंट है, ये रही वो सेटलमेंट। आप कहेंगे सर सेटलमेंट क्या होता है? तो कह सकता हूं ड्वेलिंग्स, कह सकता हूं जहां पर बहुत सारे घर बने हुए हैं, लोग जहां घर, ये रेड रंग के बॉक्सेस होंगे, हाँ कलर इसका रेड होगा, रेड रंग के स्क्वायर रेक्टेंगुलर बॉक्सेस होंगे, इन्हें हम कहते हैं सेटलमेंट्स। नाम दे देते हैं, चलिए दौरा, इस सेटलमेंट का नाम दे दिया मैंने दौरा। और यहां पर आप देखिए एक वेल बना हुआ है। कहां पर है वेल? ये रहा एक वेल। चलिए मैंने आपके लिए दो चीजें बना दी, एक वेल बना दिया। ये वेल की खास बात क्या है, ये जो वेल है ये लाइंड पेरिनियल वेल है, अर्थात एक ऐसा वेल है जिसमें साल भर पानी रहने वाला है, क्योंकि ब्लू कलर इसको क्या करता है, लाइंड पेरिनियल वेल बनाता है। तो दो चीजें बना दी। अब आपको क्या करना है, इसका फोर फिगर ग्रिड समझाना है। चलिए फोर फिगर ग्रिड पढ़ने से पहले मेरी टेक्निक को ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको आइडेंटिफाई करना है ईस्टिंग। क्या पहले बताना होता है? पहले बताना होता है ईस्टिंग। ये ईस्टिंग, ईस्टिंग क्या करती है? ईस्टिंग हेल्प करती है आपको आइडेंटिफाई करने में कि किस के बाद, क्या चीज, क्या वर्ड मैंने बोला ईस्टिंग में क्या देखना होता है? ईस्टिंग में देखना होता है के बाद। सर ये क्या मतलब होता है? ईस्टिंग उस लाइन के बाद, हाँ बाद लिख रहा हूं, मैं आ के मतलब बाद, के बाद, इस लाइन के बाद। अब हमको दौरा का क्या करना है, फोर फिगर ग्रिड बताना है। ये जो दौरा नाम का विलेज दिख रहा है, सेटलमेंट दिख रहा है, इसका फोर फिगर बताना है, ईस्टिंग बतानी है। पहले ईस्टिंग फिर नॉर्दिंग। रिमेंबर, कभी भी लिखेंगे फोर फिगर ग्रिड तो पहले ईस्टिंग लिखेंगे। ईस्टिंग में क्या देखना होता है, के बाद। अब इस लाइन का मतलब क्या है, किस लाइन के बाद दौरा है। आप देखिए आपकी लाइन 21, 21 जो ईस्टिंग की लाइन है के बाद है, तो आपका ईस्टिंग मिल गया आपको 21। अब आपको बताना है इसका नॉर्दिंग। नॉर्दिंग में क्या देखते हैं? नॉर्दिंग में देखते हैं के ऊपर, क्या के ऊपर, किस लाइन के ऊपर, याद रखेंगे ऐसे ना, ऐसे थोड़ा इजी हो जाएगा। हाँ, नॉर्दिंग में क्या देखना है आपको, वो हॉरिजॉन्टल लाइन देखनी है, क्योंकि नॉर्दिंग हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, किस लाइन के ऊपर है। आप जरा ध्यान से देखिए, ये जो टू जीरो टू नाम की लाइन है, देखिए ध्यान से, ये जो जीरो टू लाइन है इसके ऊपर है दौरा। मिल गया, क्लियर हो गया। अब आपके पास फोर फिगर आपके पास मौजूद है। अब आपसे मैं पूछूं कि what is the four figure of Daura, तो आप बहुत इजीली बता सकते हैं मुझसे। क्या बता देंगे कि इसका फोर फिगर है 2102। फोर फिगर रेफरेंस ऐसे ही लिखते हैं, ठीक है, पहले ईस्टिंग फिर नॉर्दिंग। आइए आप four figure of the well की बात करते हैं। आपको एक वेल दिख रहा है, इसका भी फोर फिगर बताना है आपको। तो स्टार्ट कैसे करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे मैप में ईस्टिंग क्या है इसकी, फिर लिखेंगे इसकी नॉर्दिंग। चलिए आप बताइए, वहां से, वहां से देख के बताइए इसकी ईस्टिंग क्या है। ईस्टिंग के लिए देखेंगे कि किस वर्टिकल लाइन के बाद है, क्या कीवर्ड है इसके बाद, के बाद। ईस्टिंग मतलब वर्टिकल लाइन और किस वर्टिकल लाइन के बाद, तो आप देखेंगे कि वर्टिकल लाइन 24 के बाद है वेल, तो आपका ईस्टिंग मिल चुका है। अब आप बताइए नॉर्दिंग क्या होगा। नॉर्दिंग में क्या देखना है, किस हॉरिजॉन्टल लाइन, क्योंकि नॉर्दिंग हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, नीचे से ऊपर बढ़ती है, तो किस लाइन के ऊपर है, तो कौन सी लाइन है, देखिए इस बार वो लाइन है जीरो वन, जीरो वन है ये लाइन, ये लाइन है जीरो वन के ऊपर। सो आपके पास आ गया इसका four figure grid. Four figure grid of the well भी बता दिया आपने। क्या आया आपका फोर फिगर ग्रिड, 2401। क्लियर है, फोर फिगर ग्रिड क्लियर है। आइए यस, आइए अब देखते हैं इसी को सिक्स फिगर में चेंज करेंगे। फोर फिगर भी सिक्स फिगर में बन सकता है और फोर फिगर ही पहले फाइंड करना चाहिए। आपसे कहा जाए कि फाइंड सिक्स फिगर, तो पहले फोर फिगर निकालिए और फिर उसको सिक्स फिगर में चेंज करिए। अब आइए इसको सिक्स फिगर में चेंज करते हैं। अब फिर से देखते हैं दौरा को, क्योंकि दौरा कोई एक पॉइंट नहीं है, कोई एक पर्टिकुलर हाइट नहीं है, कोई एक पर्टिकुलर डॉट नहीं है, दौरा एक सेटलमेंट है। तो सबसे पहले सिक्स फिगर क्या करता है, एग्जैक्ट लोकेशन बताता है। क्या चीज, एग्जैक्ट लोकेशन बताता है किसी प्लेस का, किसी एरिया का। तो इसीलिए जब दौरा का बताना होगा तो दौरा का आपको सेंटर खोजना होगा। सेंटर खोजने का क्या तरीका है, आइए सेंटर खोजने का तरीका है, आप इस सेटलमेंट को, जो भी सेटलमेंट है इसको एनसर्कल कर दीजिए, पूरा सर्कल बना लीजिए और उस सर्कल में बना दीजिए क्या, प्लस। क्या बनाएंगे सर्कल के अंदर, इस सर्कल के अंदर बना लेंगे प्लस। इससे क्या मिल जाएगा आपको, इसका सेंटर मिल जाएगा। ध्यान दीजिए मेरी बात को, आपको खोजना है क्या, क्योंकि six figure grid exact exact point होता है जहां पर वो प्लेस लोकेटेड होती है, जबकि फोर फिगर ग्रिड क्या बताता है, वो बॉक्स बताता है। फोर फिगर ग्रिड ये बताता है, ये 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 पूरा ये बॉक्स बताता है फोर फिगर ग्रिड, जबकि सिक्स फिगर इस बॉक्स के अंदर उस पर्टिकुलर डॉट को बता देता है। क्या चीज, उस पर्टिकुलर पॉइंट को बताता है सिक्स फिगर। इस बॉक्स के अंदर भी कौन सा पॉइंट है, क्लियर है? सिक्स फिगर क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। अब आइए सिक्स फिगर के लिए क्या करना पड़ेगा आपको। अब फोर फिगर मिल चुका है दोहरा का, कितना है ईस्टिंग देखिए कितना है 21। अब आप देखिए 21 आ चुका है। अब इसको चेंज कर रहे हैं, एक डिजिट एक्स्ट्रा कराएंगे। यहां पर एक डिजिट एक्स्ट्रा निकालना है ताकि ये ईस्टिंग थ्री डिजिट में चेंज हो जाए। और वो एक डिजिट कैसे निकलेगा, आपको इसके लिए क्या देखना होगा, इस लाइन को इससे टच कर दीजिए। क्या आप इसको ऐसे टच कर दीजिए और इसके सेंटर से मिला दीजिए, यहां था सेंटर, इससे मिला दीजिए। अब आपको देखना है इस ईस्टिंग के बाद तो है, पर कितना बाद है, क्या ईस्टिंग के बाद, फिर इसके बाद क्या होगा, कितना बाद, ईस्टिंग के बाद और कितना, कितना बाद, बाद है, कितना बाद है, मतलब उसका डिस्टेंस क्या है वहां से वहां तक, समझ गए। इस वर्टिकल लाइन से इसका डिस्टेंस कितना है। इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, आपको स्केल का इस्तेमाल करना चाहिए। आप जब अपनी जो नॉर्मल रूलर या स्केल इस्तेमाल करते हैं उसमें देखते हैं कि स्केल में हाँ ट्वेंटी, कितना ट्वेंटी मार्क ऐसे बना होगा। ये जो 20 मिलीमीटर के मार्क्स हैं इसकी बात कर रहा हूं, मतलब हम दो सेंटीमीटर की बात कर रहे हैं। आपके स्केल का जीरो, आपके पास जो रूलर है, स्केल है आपके पास प्लास्टिक का ना, हम उसी की बात कर रहे हैं, हाँ मेटल का भी हो सकता है। वो जो स्केल है उसमें 20 मार्क्स ऐसे लगे होते हैं और आपको देखना होता है कि इस ये जो दो सेंटीमीटर है ये एक ग्रिड के बराबर है। One grid that is either left और राइट, मतलब चाहे ईस्टिंग की तरफ जाए चाहे नॉर्थिंग की तरफ जाए, ये दो सेंटीमीटर के बराबर होता है। एक ग्रिड का डिस्टेंस, ये डिस्टेंस कितना है टू, ये डिस्टेंस टू सेंटीमीटर के बराबर है और टू सेंटीमीटर के अंदर टेन मिलीमीटर होते हैं, सॉरी टेन और टेन ट्वेंटी मिलीमीटर होते हैं। तो ये जो ट्वेंटी मिलीमीटर का मार्क है, ये जो निशान है, वो आपको यहां से मेजर करना है। यहां से मेजर करेंगे, अगर यहां पर आपका मिलीमीटर आ रहा है, मान लीजिए एट, क्या मैंने कहा इसकी वैल्यू आ रही है एट, तो आप क्या करेंगे, देखिए अगर इसकी वैल्यू आ रही है लेट्स अज्यूम 8, यहां पे वैल्यू आ रही है 8, तो आप इसको 8 अपॉन 2 कर देंगे तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी कितनी, 4। तो आपका अगला डिजिट यहां पर क्या हो जाएगा, 4। समझ में आया कैसे थर्ड, तीसरा ईस्टिंग का नंबर निकलेगा? आपको क्या देखना है, पहले तो वर्टिकल लाइन देखनी थी ईस्टिंग के लिए, अब उस वर्टिकल लाइन से कितना आगे है, हाँ क्या कितना बाद है, तो हमने देखा उसके बाद है 8 मिलीमीटर। क्या था वर्ड, 8 मिलीमीटर, और वो मिलीमीटर आपने स्केल से देख लिया था अपनी, अब उसमें अपॉन 2 कर देंगे तो आ जाएगा 4। क्या करेंगे, अपॉन 2 कर देंगे, ठीक है। अब आपको यही चीज यहां से करनी है, नॉर्दिंग से करनी है। नॉर्दिंग के लिए क्या करेंगे, आप देखेंगे कि ये लाइन नीचे वाली लाइन को टच कर जाए, जो इसका सेंटर है वो नीचे, आप जूम कर लिए, ठीक है, थोड़ा जूम कर लो, थोड़ा जूम कर लो ताकि और क्लियर हो जाए पिक्चर। आपके पास तो पावर है ना <laughs> जूम करने का, अपनी स्क्रीन को जूम कर लो। अब आप ये देखेंगे ये डिस्टेंस आपको मेजर करना है, ये, ये जो वर्टिकल डिस्टेंस है क्या नॉर्दिंग में, अब इसमें भी क्या लगाना है, के ऊपर, तो कितना ऊपर, के ऊपर तो है पर कितना ऊपर है ये लिखना है। ये आपका तीसरा डिजिट का नंबर होगा, यहां का नंबर होगा। नॉर्दिंग में भी 3 डिजिट आ जाएगा, 2 डिजिट आप निकाल चुके हैं, तीसरा डिजिट आपको निकालना है। तो के ऊपर, पर मैंने कहा कितना ऊपर, तो इस लाइन से, इस 0 2 है नॉर्दिंग, इस 0 2 से ये कितना ऊपर है। अगेन ये डिस्टेंस नापेंगे स्केल को ऐसे रख करके, ठीक है। स्केल को जब ऐसे रखेंगे, लेट्स अज्यूम आपका डिस्टेंस आ रहा है 12 मिलीमीटर, कितना आ रहा है, 12 मिलीमीटर। आप इसको भी डिवाइड बाय 2 करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा 6। तो अब आप क्या तीसरा, आपका तीसरा नंबर, तीसरा डिजिट मिल गया नॉर्दिंग का भी। सो अब आपके पास आ गया 6 फिगर ग्रिड ऑफ द दौरा। क्या हो गया, 214026। इसी तरह से किसी भी प्लेस का 6 फिगर ग्रिड निकालेंगे। अगर वो प्लेस का एग्जैक्ट सेंटर मालूम है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं मालूम है तो पहले क्या करेंगे, उस पूरी प्लेस को एनसर्कल करेंगे और उसमें क्या करेंगे, सेंटर में प्लस बनाएंगे और उसका जो सेंटर आएगा उससे उस प्लेस का 6 फिगर ग्रिड निकल जाएगा। क्लियर है, 4 फिगर ग्रिड और 6 फिगर ग्रिड। आइए आगे बढ़ते हैं, अब आपको आगे ले चलते हैं। वेल का निकल जाएगा आपके पास। आइए, मैंने कहा था ये सुपर फास्ट सेशन है और आपको ये पूरी चीज समझ में आ जानी चाहिए। आपके लिए क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, आपको अब बताना होगा ये क्वेश्चन। हाँ, ये साथ में करो और बताते जाओ जल्दी से। आपने देखा 4 फिगर, ठीक है, अब आपको बताना है इसका 4 फिगर। चलिए मैं स्क्रीन पे आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं, आप इसको जवाब तुरंत दे दीजिएगा मुझे। चलिए, ये रहा आपके पास ईस्टिंग, ये रहा आपके पास ईस्टिंग, मैंने ईस्टिंग लिख दिया आपके लिए, और ये रहे ईस्टिंग हो गया आपको मिल गया ये, और ये रहा नॉर्दिंग, ठीक है, नॉर्दिंग, नॉर्दिंग में आपको लिख दिया मैंने यहां पर zero one zero two zero three. आइए एक प्लेस जो मैंने आपके लिए चुनी है वो ये है, ये है एक टेम्पल, हाँ ये है टेम्पल, देवी टेम्पल, ठीक है। आपको इसका फोर फिगर ग्रिड लिखना है, आपके पास समय है अब, हाँ आप लिखिए इसका फोर फिगर ग्रिड। याद रखिएगा सिक्स फिगर ग्रिड भी निकालने आएगा तो उसका सेंटर ले लीजिएगा, ठीक है, उसका सेंटर यहां पर आएगा और फिर तब आप सिक्स फिगर लिखिएगा। पर आपसे मैंने पूछा है पहले आप सिर्फ क्या बताइए इसका फोर फिगर ग्रिड। चलिए आगे बढ़ते हैं, हाँ आगे बढ़ते हैं और अगला टॉपिक है कॉन्टूर। तो जब आप कॉन्टूर की बात करते हैं तो बात करते हैं एक ब्राउन कलर की लाइन। आपके पूरे surveymap में आप देखेंगे ढेर सारी ब्राउन रिंग्स है, आपको भी दिखाने जा रहे हैं। हाँ, ये ब्राउन रंग की लाइंस होती है, क्या शो करती है ये lines? These are the lines joining places having same height. क्या चीज? Same height above the mean sea level. वो प्लेसेस जिनको हाइट सेम है। आइए आपको एक surveymap पे दिखा देते हैं ब्राउन रिंग्स से बनी लाइंस। ये रही लाइंस, ये रहा वो surveymap, आपके ही बुक का लिया गया surveymap है। आप कहेंगे सर इसमें कहाँ है लाइंस, थोड़ा सा इसमें लाइंस कम नजर आ रही है, मैं आपको दूसरा मैप ले चल रहा हूं। चलिए सेकंड मैप दिखा देते हैं, कहां गया सेकंड। हाँ ये देखिए, नहीं इसमें कहां चला गया, ये, ये रहा। अब आप देखिए आपको इस पूरे मैप में खूब सारी, अब आप देखिए ढेर सारी क्या होगी आपको ब्राउन रिंग्स दिख रही हैं। हाँ बहुत बहुत ज्यादा डेंस ब्राउन रिंग है इसके अंदर, इसीलिए थोड़ा सा विजिबिलिटी थोड़ा कम है इसकी। आइए आपको ले चलते हैं अब कॉन्टूर लाइन की बात करते हैं। तो लाइंस कैसी होती हैं? Joining same places above the sea level. क्या रिप्रेजेंट करती हैं? They represent the height. क्या शो करती हैं? Height of the place show करती हैं, ठीक है। हाइट, ओहो, how high is the place वो शो करती हैं above the mean sea level. कुछ इस तरीके से बनी होती हैं। देखिए कभी भी कॉन्टूर लाइंस जो दिखेंगी वो आपको ब्रोकन नहीं दिखाई देंगी, बल्कि एक कंप्लीट लाइन दिखाई देंगी और वो एक कर्व्ड लाइंस होंगी। और जो कंटूर लाइंस होंगी उनमें नंबर लिखा होगा। अज्यूम करता हूं या नंबर लिखा हुआ है हंड्रेड, ठीक है, तो इसके ऊपर हो जाएगी 120 और नीचे जाते जाएंगे, जैसे ही जैसे कंटूर लाइंस नीचे जा रही हैं तो इसका मतलब है कि ये लाइन होगी 80। तो क्या इंडिकेट करते हैं? The vertical difference between two lines, दो कॉन्टूर के बीच की दूरी, इसे कहते हैं वर्टिकल दूरी को कहते हैं कॉन्टूर इंटरवल। और कॉन्टूर इंटरवल हमारे surveymap में फिक्स है 20 मीटर का। इसका मतलब ये हुआ कि अगला जो सक्सेसिव लाइन बनेगी, अगर आपको ये 80 पता चल गया तो इसके बाद वाला जो कॉन्टूर लाइन होगी वो क्या होगी, 60 ही होगी। क्यों? क्योंकि हमारे सर्वे शीट्स में, हमारे surveymap में सारे कॉन्टूर इंटरवल 20-20 के इंटरवल पे बने होते हैं, मतलब इन दोनों के बीच में 20 का ही इंटरवल है। अब अगर कॉन्टूर्स आपको लाइन दिख रही है और आपको किसी प्लेस को आइडेंटिफाई करना है तो आप इसको यूज कर सकते हैं to know the steepness of the place. हाँ, उस प्लेस की, अ, लोकेशन जान सकते हैं, उस प्लेस की हाइट के बारे में पता चल सकता है, किससे? कॉन्टूर से। अब इस कॉन्टूर में देखेंगे कि जहां पर कॉन्टूर इंटरवल ज्यादा बड़ा बड़ा है, यहां पर देखिए कितना गैप है, तो इस तरफ स्लोप जेंटल होगी, ठीक है। यहां की स्लोप क्या होगी? जेंटल होगी। क्यों? क्योंकि यहां पे कॉन्टूर इंटरवल ज्यादा दूर दूर तक है, इंटरवल कम नहीं हुआ है, इंटरवल यहां भी वही रहेगा। मैंने कहा था contour interval does not change. देखिए 20 का गैप है कि नहीं है, 60 के बाद अगला कॉन्टूर लाइन कितने की है? 40 की है। इसका मतलब ये, ये वाली जो कॉन्टूर लाइन है कहीं पर भी any place on this line, अब वो प्लेस यहां पर हो चाहे वो प्लेस यहां पर हो, अगर हम कॉन्टूर 40 पर हैं, कॉन्टूर में लिखा है 40, तो इसका मतलब उस सब प्लेस की हाइट 40 ही होगी। समझ गए? Any place on this line, इस कॉन्टूर लाइन में जिसका नंबर 40 है वो 40 metre above the mean sea level है। क्लियर है? और ये जो गैप ज्यादा बड़ा बड़ा दिखा रहा है वो क्या शो कर रहा है कि यहां पर जेंटल स्लोप होगी। और अगर यहां की तरफ देखें, यहां पर देखिए गैप कम है, इसमें contours line closer to each other है। कॉन्टूर लाइंस जब पास पास होती हैं, नियर नियर होती हैं, तो वो शो करती हैं स्टीप स्लोप। क्या शो करती हैं? Steep slope. सो आप स्लोप के बारे में जान सकते हैं। अगर आप सोचेंगे सारी कॉन्टूर लाइंस एक ही जगह मिल जा रही है, तब आप समझ जाइए वहां पे रिज है, वहां से सीधे क्या हो रहा है, पॉइंट नीचे आ रहा है। अगर सारी कॉन्टूर लाइंस एक ही पॉइंट पे आके मिल रही हैं, सारी कॉन्टूर लाइंस एक ही जगह पे आके मिल रही हैं, तो ये पॉइंट पर यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर सीधे ढलान नीचे, मतलब यहां से सट से क्या हो रहा है, हाइट डाउन चले जा रही है, फ्रॉम हाई टू एकदम लो चले जा रही है, ढलान नहीं है, स्लोप नहीं है वहां पर। क्लियर? आइए आगे बढ़ते हैं। जब हम कॉन्टूर्स की बात कर रहे थे तो मैंने कहा हाइट्स की बात कर रहे थे, अब इसी से रिलेटेड है ढेर सारी हाइट्स। आइए, identification of landforms with the contours. जब हम बात करते हैं ट्रायंगुलेटेड हाइट की, कहां मिलेगा मैप में? जब आप surveymap में देखेंगे तो आपको ट्रायंगल के साथ नंबर लिखा मिलेगा। ये ट्रायंगल के साथ नंबर मिला है, इसी का नाम है ट्रायंगुलेटेड हाइट। क्या है ये ट्रायंगुलेटेड हाइट? ये एक exact, exact measured a height above the mean sea level है। क्या है? एग्जैक्ट मेजर्ड हाइट है। किसी स्पॉट को, किसी पीक को, किसी हाइट को क्या कर दिया गया है? एग्जैक्ट या accurately measured height above the sea level है। जब किसी एरिया को एक्यूरेटली मेजर किया गया है तो उसके आगे ये निशान लगा दिया गया है, ये ट्रायंगल का। क्यों? क्योंकि ये ट्रिग्नोमेट्रिकल कैलकुलेशन है। क्या चीज? ट्रिग्नोमेट्रिकल तरीके से इसको कैलकुलेट किया गया है, इसीलिए इसका नाम, इसको कहते हैं एक्यूरेट हाइट। ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिकली इसको क्या कर दिया गया है? कैलकुलेट किया गया है। अगर कहीं सर्वे में ऐसी निशान लगी दिख रही है तो इसका मतलब है उस प्लेस की हाइट, उस पर्टिकुलर पीक की हाइट। फॉर एग्जाम्पल पीक, पहाड़ की चोटी होती है ना, ऐसे ऐसे पीक ऑफ द माउंटेन, ये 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 इसकी बात कर रहे हैं, इसकी, इस पीक की हाइट है 300 मीटर। ये एक्यूरेट हाइट है। हाँ, एग्जैक्टली किसी प्लेस की हाइट, और वो भी किसी पर्टिकुलर हिल की, पीक की हाइट बताता है ये ट्रायंगुलेटेड हाइट, क्योंकि इसको मेजर करने के लिए एक्यूरेसी का इस्तेमाल किया गया, एग्जैक्टली कैलकुलेशन किया गया है, इसीलिए ये ट्रायंगुलेटेड हाइट। आपके surveymap में आपको कई सारे ब्राउन कलर के रिंग्स के बीच में मिलेगा ऐसा, जहां बहुत सारे ऐसे ब्राउन रिंग होंगे, कॉन्टूर इंटरवल्स होंगे, उनके आपको सेंटर में दिखाई देगा, जो कि बताएगा, इंडिकेट करेगा कि यहां पर आकर के पहाड़ की चोटी मिल रही है। एक पर्टिकुलर क्या है वो डॉट है, एक पर्टिकुलर, एक पर्टिकुलर वो क्या है, पॉइंट है जहां पे ये हाइट मिल रही है। ट्रायंगुलेटेड है ये एक्चुअली। ठीक है, अगला वर्ड है स्पॉट हाइट। स्पॉट हाइट क्या करती है? ये भी डॉट के रूप में रिप्रेजेंट होती है, लिखा होता है डॉट और 300। अब ये क्या इंडिकेट करती है? ये इंडिकेट करती है height on the map, not, ये जो हाइट है वो डॉट के साथ क्यों रिप्रेजेंट की गई है? क्योंकि ये एक्चुअल हाइट नहीं शो करती है। क्या? It is not the actual, it is not actual और एक्यूरेट हाइट। ये एक एक्यूरेट हाइट नहीं शो करती है। ठीक है, ये सिर्फ हाइट ऑफ द प्लेस बताती है।
Height of the place above the above the mean sea level बताती है। बेसिकली ये मैप में डॉट के रूप में रिप्रेजेंट होती है, पर नॉट ऑन द ग्राउंड। क्या ये ग्राउंड पे हाइट नहीं होती है, डॉट के रूप में दिखा रहा है। It does not even tell us about the relief of the place. क्या नहीं बताती है किसी प्लेस का रिलीफ, मतलब वो प्लेस कोई पहाड़ है, कोई माउंटेन है, प्लेटो है, ये नहीं बताता है, ठीक है ना। इट डज नॉट, तो इसीलिए ये एक तरह से कहना, मैंने कहा नॉन एक्यूरेटली मेजर्ड है, ठीक है। It does not show the relief, उस एरिया का रिलीफ इससे पता नहीं चलता है। ये मैप में तो दिखती है, डॉट लगा के है, एक्चुअल ग्राउंड में ऐसा कोई हाइट नहीं होता है। क्लियर है? इसे कहते हैं स्पॉट हाइट। डॉट लगा होगा, अगेन ये भी हाइट कहां मिलेगी आपको, जब आप surveymap चेक करेंगे अपने, तो आपके देखेंगे सर्वे शीट्स के सेंटर में कहीं ऐसा लिखा, डॉट लग करके नंबर लिखा मिलेगा। तो ये डॉट बता देगा कि ये हाइट एक्यूरेट हाइट नहीं है, मीन सी लेवल से हाइट मेजर की गई है और हाइट ऑफ द प्लेस है। याद रखिएगा ये कोई कोई एक, एक पहाड़ नहीं है, कोई एक, एक, एक मेजर्ड पीक नहीं है, पहाड़ की चोटी नहीं है, ठीक है। ये एक रिलीफ के बारे में नहीं बताती है। दो हाइट और पढ़ते हैं, बात करते हैं बेंचमार्क, बीएम इसका सिंबल है, क्या लिखा होगा, बेंचमार्क। तो एक तरह का मार्क जो इच कर दिया गया है, mark etched on the ground. ये इच क्या होता है? इच मतलब होता है कार्व कर दिया गया है, गोद करके इसको लिख दिया गया पत्थर पर। ये वो निशान है जो क्या कर दिया है, किसी पत्थर पर, किसी प्लेट पर, किसी मेटल पर लिख दिया गया है गोद के, जैसे लिखा होगा बी एम, ठीक है। तो it is a mark etched on the stone और इवन बिल्डिंग, ठीक है। किसी चीज पे आपने, जब आप कभी हाईवे पे जा रहे हो, कभी ध्यान दीजिएगा, पहाड़ों के चारों तरफ ऐसे निशान बीएम के स्टोन तक के रखे होते हैं, बड़े-बड़े पत्थर रखे होते हैं, कर्व्ड पत्थर रखे होते हैं, उस पर लिखा होता है बीएम। अब लिखा है थ्री बी एम थ्री हंड्रेड, तो ये बी एम थ्री हंड्रेड है बेंचमार्क। अगेन ये हाइट मेजर की गई है, ऑब्वियस बात है ये कोई पहाड़ नहीं है, it is the height of the place, ठीक है। क्या रिप्रेजेंट करता है? हाइट ऑफ प्लेस मेजर करता है। वो प्लेस बिल्डिंग भी हो सकती है, रोड हो सकता है, कोई पीक होना कोई जरूरी नहीं है, ठीक है, कोई पीक होना जरूरी नहीं। ये इसको भी क्या किया है, एग्जैक्टली मेजर किया है। It has been surveyed and measure. क्या किया गया, सर्वे डिपार्टमेंट ने इसको खोजा है, इसकी जगह वो गए हैं और जाकर के उसका निशान लगाया है। सर्वे वाले गए थे वहां पर क्या करने, नापने, समझ गए, और फिर वहां जाके नापा और निशान लगा दिया और वहां पे खोद के लिखवा दिया, हाँ इच करा दिया, इच मतलब समझ गए ना, गोद के, हाँ हाँ लिखवा दिया। इसे कहते हैं बेंचमार्क।
क्लियर है? तो बेंचमार्क भी एक्यूरेट है, बहुत कह सकते हैं सही है, इस पे रिलाई किया जा सकता है। और अब आता है आर, रिलेटिव हाइट। एक्चुअली में ये हाइट रिलेटिव है, अर्थात relate to the nearest point है। इसका सिंबल है छोटा आर, हो सकता है ऐसे लिखा हो थ्री आर. तो ये जो आर स्मॉल वाला दिख रहा है यही इसकी रिलेटिव हाइट है। हाँ, ये क्या करता है, हाइट ऑफ उस पर्टिकुलर थिंग का जिसके आगे ये हाइट लेगा, height of place to the nearest, है ना, उसके कंपैरिजन में, मीन सी लेवल से कंपेयर नहीं करता है, जो नियर बाय नॉर्मल प्लेस है उसके कंपैरिजन में है। हाइट ऑफ अ प्लेस बताता है, किससे, in relation to the near place, in relation to the nearest point, in relation to near normal place. कोई आसपास जमीन है, फ्लैट लैंड है, उसके आसपास से इसकी तुलना करते हैं। अच्छा, ये हाइट भी बता सकता है और इवन डेप्थ भी बता सकता है, क्योंकि ये रिलेटिव है। रिलेटिव मतलब होता है इन रिलेशन टू। कहां लिखा होता है, एग्जांपल देके बताता हूं। कई बार क्या होगा, आपको रिवर दिखाई देगी, सीपू नदी मिल जाएगी, कोई रिवर मिल जाएगी, और उस नदी में कई जगह आपको ऐसे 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 ऐसे, हाँ ये मिलेगा आपको। ये जो दिख रहा है बेसिकली ये एक आइलैंड है, ये एक आइलैंड है जो बना हुआ है, और इस पे कभी-कभी नंबर लिखा होता है, या नंबर लिखा होगा टेन आर। तो इसका मतलब है कि ये जो सैंड का कलेक्शन है, ये जो आपको डेल्टा दिख रहा है, ये जो सैंडी प्लेसेस दिख रही है सीपू नदी के बीच में, ये सीपू नदी है फॉर एग्जांपल, तो इस पे ये जो हाइट है टेन मीटर है, ten metre above sea level, यहाँ पे अबव रिवर हो जाएगा, ठीक है ना। तो नियरेस्ट प्लेस जो भी उसकी नॉर्मल प्लेस है उसके कंपैरिजन में इसकी हाइट कितनी है ये बता रहा है। देखिए क्या लिखा होगा, टेन आर लिखा है। हो सकता है कभी-कभी ये आ, एक टैंक के आसपास लिखा हो, किसके आसपास, टैंक के आसपास। एक और एग्जांपल दिखाते हैं, जैसे आपको ये, ये मैप में बहुत कॉमन मिलेगा, ऐसे ओवल टाइप का स्ट्रक्चर मिलेगा, हाँ सर्कल टेढ़ा मेढ़ा ओवल टाइप का ऐसा ऐसा मिलेगा स्ट्रक्चर, ऐसा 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 टेढ़ा मेढ़ा, कैसे भी शेप होंगे ये ऐसे ऐसे ऐसे, it may not be exactly oval also. और अंदर क्या होगा, ये ब्लैक रंग के रिंग से बना होगा और अंदर white white sorry black black dot होगा, अंदर व्हाइट नहीं होगा, अंदर black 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 ये डॉट होगा। क्या ये रिप्रेजेंट करता है, ये सब क्या है, ये सब है, आ, ये सब है टैंक। क्या है ये सब, टैंक इरिगेशन है। और इस टैंक के आसपास कई बार क्या होता है, आपको टैंक के आसपास ऐसी एक लाइन मिल जाती है और ऐसे डंडी मिल जाती है, ऐसे लिखा मिल जाता है, अक्सर यहाँ लिखा होता है कोई नंबर। तो अब ये जो लाइन दिख रही है आपको, इसका नाम है एम्बैंकमेंट। क्या रिप्रेजेंट कर रही है ये, एम्बैंकमेंट। बताइए क्या होता है एम्बैंकमेंट?
हाँ बताओ व्हाट इज एम्बैंकमेंट? हाँ तुमको बताना है व्हाट इज एम्बैंकमेंट। तो ये एम्बैंकमेंट है जो टैंक के पास बनी हुई है, एक तरह की दीवार होती है embankment to stop the flow of water to one direction. मतलब उस दिशा में पानी न जाए, इसको रोकने के लिए एक दीवार खड़ी कर दी गई है। और ये थ्री आर क्या बता रहा है? रिलेटिव हाइट बता रहा है। क्या बता रहा है? रिलेटिव हाइट। एम्बैंकमेंट की ये क्या बता रहा है? हाइट। समझ में आया? ये जो थ्री आर लिखा है, अब ये इस, इसकी हाइट बता रहा है। ये हाइट है इसकी थ्री मीटर, थ्री मीटर यही इंडिकेट कर रहा है, एम्बैंकमेंट की हाइट इंडिकेट कर रहा है। देखिए जिसके सामने निशान लगा है, अगर वेल के सामने बना होगा तो समझ जाइएगा डेप्थ ऑफ द वेल की बात कर रहा होगा। ध्यान से सुनिए मेरी बात को, अगर ब्लू कलर का है, लाइंड पेरिनियल वेल है और उसमें अगर आर लिखा है तो वहां पर हाइट नहीं बताएगा बल्कि डेप्थ बताएगा। क्लियर हो गया? चारों तरह की हाइट्स क्लियर हो गई। आइए आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं ड्रेनेज सिस्टम की। surveymap में आपको ब्लैक रंग की बहुत सारी लाइंस दिखाई देंगी, खूब सारी लाइंस दिखाई देंगी surveymap में ब्लैक कलर की। आप देखेंगे कि बहुत सारे ऐसी ब्लैक लाइंस हैं surveymap में, बहुत बहुत सारी। यहीं पे देखिए आपको ढेर सारी ब्लैक लाइंस दिखाई दे रही हैं। ये जो ब्लैक लाइंस दिख रही हैं surveymap में, ये इंडिकेट करती हैं नैरो स्ट्रीम्स। देखिए कितनी सारी ब्लैक लाइंस दिखाई दे रही हैं। थोड़ा जूम कर लीजिए तो, हाँ थोड़ा जूम कर लीजिए, आपको दिखेगी। ये जो ब्लैक लाइंस हैं यही इंडिकेट कर रही हैं क्या? स्ट्रीम्स। ये ड्राई स्ट्रीम्स हैं। कैसी स्ट्रीम्स हैं? ड्राई स्ट्रीम्स। थोड़ा जूम कर लीजिए प्लीज यहाँ पर। ये जो आप ये दिख रही है, ये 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 क्या है? ड्राई स्ट्रीम्स हैं। ये नदी को मिलने वाली छोटी छोटी नदियां हैं, नाला है, समझ गए? देर आर नैरो स्ट्रीम्स और नालाज और canals that join the main river. जितनी थिक हो रही है ये, जितनी थिक हो रही है उतना ज्यादा इसके अंदर वाटर है। और ब्लैक कलर क्या इंडिकेट करता है कि ये पेरिनियल नहीं है, ये सीजनल है। इसका मतलब है इसमें साल भर पानी नहीं रहता है, ओनली ड्यूरिंग द रेन। तो ड्रेनेज क्या टॉपिक है हमारा? ड्रेनेज अर्थात ड्रेन, अर्थात वाटर का फ्लो। क्या बताना है हमको? पानी का फ्लो बताना है, किस दिशा में पानी का फ्लो करता है, इससे जो शेप बनता है इसे हम ड्रेनेज पैटर्न कहते हैं। क्या कहते हैं? Drainage pattern. ड्रेनेज पैटर्न मतलब ड्रेनेज से बनने वाला शेप। ड्रेन मतलब जो आपने passage of river, stream, canals देखा, नालाज देखा, उससे जो शेप बन रहा है उस शेप के नाम है। चार नाम है और बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, इस पर क्वेश्चन बनेगा ही। सबसे पहला आ रहा है डेंड्रियाटिक, जैसे कि पेड़ की डाली। डेंड्रियाटिक कैसा दिखता है? Tree like. कैसा? ट्री लाइक ब्रांचिंग, जैसे लगेगा कि पेड़ बना दिया है ऐसी जगहों पे। ज्यादातर कहां होता है? जहां पर आ, कह सकते हैं रिवर River is in plains, जहां नदी प्लेन्स में होती है, फ्लैट लैंड में होती है, वहां पे नदी ऐसा करती है। कैसा दिखता है स्ट्रक्चर? आपको लगेगा कि किसी ने क्या कर दिया है, पेड़ बना दिया है, कोई फिक्स्ड शेप नहीं है, कहीं से भी क्या हो जाएगा ये स्ट्रक्चर। ये सब ब्लैक कलर के दिखेंगे, बता दे रहे हैं, क्योंकि मेरा बैकग्राउंड ब्लैक है इसीलिए मैंने व्हाइट पे बना दिया है, ठीक है ना। तो ये ब्लैक कलर के आपको दिखेंगे, ये सारा ऐसा लगेगा कोई भी शेप कहीं से भी निकलता हुआ नजर आ जाएगा आपको। ये बहुत कॉमन मिलेगा आपको आपके surveymap में। ये, ये जो, ये जो डेंड्रिट, डेंड्रियाटिक पैटर्न है, ट्री लाइक, ब्रांचिंग लाइक, सबसे कॉमन है, मोस्ट कॉमन फीचर आपको, आपको दिखेगा surveymap में, क्योंकि फ्लैट लैंड्स हैं, हाँ प्लेन लैंड्स हैं, और वहां पे ट्री की तरह ये ब्लैक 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 कलर के ब्रांचिंग, और ये देखिए सारी ब्रांचिंग आकर के इस पे मिलती हुई नजर आ रही है आपको। ऐसे देखिए, ऐसे समझिए, ये छोटे छोटे नदी नालाज हैं, नैरो पैसेजेस हैं, है ना, जो आकर के ये मेन में इस पे, इस पे आके मिल जा रही है, इस पे, इस पे आके मिल जा रही है। क्लियर है? और ये थिक होगा सबसे, और क्योंकि ब्लैक कलर का है तो इसका मतलब है ये नॉन पेरिनियल है, मतलब ये ड्राई रहता है and it has water only during the rainy seasons, सिर्फ बारिश के मौसम में पानी रहता है इनके पास। दूसरा ड्रेनेज पैटर्न, पहला शेप क्लियर हो गया, ट्री लाइक है। दूसरा ड्रेनेज पैटर्न है, इसे रेक्टेंगुलर भी कहते हैं, हाँ रेक्टेंगुलर भी कहते हैं इसमें। इसके रेक्टेंगुलर कहने का रीजन है, क्या रीजन है? दे, द ड्रेन्स आर, क्या ड्रेन्स जो है इसमें, जो स्ट्रीम्स हैं इसमें, आर रेक्टेंगल और आर परपेंडिकुलर। कैसी होती है स्ट्रीम्स इसमें? परपेंडिकुलर शेप की होती हैं, परपेंडिकुलर होती हैं। जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं, एक स्ट्रीम जा रही है और देखिए स्ट्रीम्स आगे क्या हो जा रही हैं, उससे परपेंडिकुलर हो जा रही हैं। परपेंडिकुलर मतलब they form 90 degree with the main stream, जो मेन स्ट्रीम है उससे वो 90 डिग्री। अच्छा, जरूरी नहीं एक दिशा में जाएं, ऐसा भी हो सकता है they can move to the second side also, like this also. तो ऐसा लगेगा कि जो स्ट्रीम्स है वो 90 डिग्री पे आके क्या कर रही हैं, इस पे मीट कर रही हैं। इसको कहते हैं क्या, ट्रेलाइज्ड। ट्रेलाइज्ड एक ऐसी स्ट्रीम्स हैं जो बेसिकली जहां सॉफ्ट एंड हार्ड लैंड्स होती है वहां पाई जाती हैं, जहां पे ड्रेन्स आकर के राइट एंगल पर आकर के मिलते हैं। परपेंडिकुलर मतलब राइट एंगल पर आकर के लाइंस मिलती हैं। आपको ये भी आपके शीट में मिल सकती हैं, कॉमनली मिल जाती हैं, बट मोस्ट कॉमन कौन सी है? Dendritic pattern, tree like pattern, पेड़ की डालियों का तरह पैटर्न। अब आता है रेडियल पैटर्न। सोचिए कहीं पर टैंक है, कहीं पर बड़ा कोई टेम्पल है और उसके आसपास चारों तरफ क्या है, लोगों ने घर बना रखा है। जैसे।
आ, जैसे एक पहाड़ की हाइट है, ये एक हाइट है, इमेजिन करते हैं, ये कॉन्टूर दिखा करके समझाते हैं। ये कॉन्टूर इंटरवल्स दिखा रहे हैं आपको। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो स्ट्रीम्स हैं, ये जो स्ट्रीम्स हैं ऐसे कुछ करती हुई नजर आ रही हैं। आप इमेजिन करिए कि आप पहाड़ से ऊपर, पहाड़ से ठीक ऊपर आप हेलीकॉप्टर में बैठे हैं और आप ऊपर से देखिए, हेलीकॉप्टर से ऐसे देखिए नीचे, तो आपको दिखाई देगा क्या? उस पहाड़ की चोटी तो दिखाई देगी, पर आपको दिखाई देगा कि नदियां कई दिशा में, कई धाराओं में बहती हुई नजर आएंगी, कुछ इस तरीके से। तो ऐसे पैटर्न को हम लोग कहते हैं रेडियल पैटर्न। इसे स्टार लाइक पैटर्न भी कहते हैं। क्या स्टार लाइक है? ज्यादातर आपको कहां मिलेगा? जहां पे बहुत सारे कॉन्टूर लाइंस मिलती हुई नजर आ रही हैं, जो कि इंडिकेट कर रही हैं हाइट ऑफ द प्लेस. ये प्लेस ऊंची जा रही है, देखिए ये प्लेस धीरे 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 हाइट पे ले रही है, और इसीलिए यहां पर ड्रेनेज कैसा है? रेडियल ड्रेनेज है। क्लियर है? रेडियल स्टार लाइक कहां मिलेगा आपको, है ना? यूजुअली जहां पर पहाड़ से नीचे आती हुई नजर आ रही होगी। हाँ, यहीं पे लोग आसपास घर भी बसा लेते हैं, इसके आसपास लोग जहां मौका मिलता है वहां पे क्या करते हैं, अपना घर भी बसा लेते हैं, तभी रेडियल सेटलमेंट बन जाता है। आइए एक और है जो आपको बहुत कॉमनली मिलेगा इस मैप में, बहुत कॉमन मिलेगा अगर रेगिस्तान का इलाका है, क्योंकि वहां पर क्या होता है, स्ट्रीम्स सूख जाती हैं या इतना सैंडी होता है कि स्ट्रीम्स क्या हो जाती हैं, सैंड के अंदर चले जाती हैं, ड्राइड अप हो जाती हैं, and that is called as disappearing. क्या खास बात है डिसअपियरिंग की? आपको जो स्ट्रीम्स हैं वो डिसअपियर कर जाती हैं, स्ट्रीम्स डिसअपियर, ड्राई हो जाती हैं, they do not reach the river, they do not reach the ocean, समुद्र तक पहुंच ही नहीं पाती, रास्ते में ही क्या हो जाती हैं, डिसअपियर हो जाती हैं। इसकी पहचान है कि यूजुअली ये ऐसे दिखाई देंगी ब्लैक कलर की, ये ब्लैक कलर की दिखाई देंगी, पर बाद में आके डॉट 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 के रूप में रिप्रेजेंट करेंगी। इसकी पहचान बहुत आसान है, दीज डॉट्स दिखाई देंगे। ये जो डॉट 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 है यही इसको बता रहा है कि ये डिसअपियर होने जा रही है। इसका मतलब इसके नीचे उसके, ये जो स्ट्रीम है इस सॉइल के नीचे चले गई है, ये सॉइल के नीचे का पोर्शन है, ठीक है। ये डॉट डॉट दिखा रहा है कि यहां पर आकर के स्ट्रीम क्या हो गई, ड्राइड अप हो गई है, सूख गई है। ये बहुत कॉमन मिलेगी आपको। कैसे कलर की होगी? ब्लैक कलर, और ये ब्लैक कलर के dot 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 दिखाई देंगे, जो शो करेगा कि ये एक डिसअपियरिंग स्ट्रीम है। आइए, surveymap में कलर्स का बहुत इंपॉर्टेंस है। हाँ, आप देखेंगे आपको ये कलर्स जो दिखने वाले हैं, सबसे पहले ब्लैक कलर है। ब्लैक कलर किस काम आ रहा है surveymap में? नेम लिखने के काम आ रहा है, किसी भी प्लेस का नाम लिखा हुआ है, ठीक है, किसी भी वाटर बॉडी है, किसी का नाम लिखा है तो नेम। अगर ड्राई स्ट्रीम्स हैं तो ब्लैक कलर, क्योंकि मैंने कहा था ब्लैक कलर की ड्राई स्ट्रीम्स होंगी। रेलवे का सिंबल बना होगा, ऐसे बना होगा रेलवे का सिंबल, ठीक है, और टेलीग्राफ का सिंबल बना होगा, टेलीग्राफ का सिंबल बना होगा तो टेलीग्राफ लाइन, टेलीफोन लाइंस, ये सब ब्लैक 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 कलर से मिलेगी। और अगर वाटर बॉडी है और उसमें पानी पेरिनियल है, अर्थात पानी पूरा साल भर है, तो ब्लू कलर मिलेगा। अब वो हो सकता है किसी रिवर में भी क्या हो, ब्लैक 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 ही डॉट हो, ब्लू ना हो, तो समझ जाइएगा कि वो रिवर जो है वो पेरिनियल रिवर नहीं है, ठीक है, सीजनल रिवर है। और ब्लू कलर है तो समझ जाइएगा कि पानी है उसके अंदर। अब ग्रीन कलर भी दो टाइप में मिल जाएगा, डार्क ग्रीन मिलेगा तो आप समझ जाइएगा कि वहां पर क्या होता है, फॉरेस्ट है, वहां पे लंबरिंग मेन एक्टिविटी है। और अगर लाइट ग्रीन है तो समझ जाइए वहां पे ग्रासलैंड्स है, ऑर्चिड्स है, हाँ फ्रूट गार्डन है, वेजिटेबल है, ठीक है ना, ये सब मिलेगा जहां पे क्या हो, लाइट ग्रीन है। स्पेशली ग्रासलैंड्स आपको पहचानने आएगा। जहां पे ग्रासलैंड्स आप जानते ही वहां पर शीप रेयरिंग, कैटल रेयरिंग का मेन ऑक्यूपेशन होगा। व्हाइट कलर अगर कहीं मिल गया आपको तो क्या होगा, व्हाइट कलर मैप में कभी कभी दिखाई देता, कुछ पैच ऑफ व्हाइट कलर होता है, और कभी कभी व्हाइट लैंड्स में ऐसे कुछ बने होते हैं, ब्लैक रंग की लाइन बनी होती है और इस ब्लैक लाइन के साथ ऐसे ऐसे बने मिलेंगे। तो ये जो दिखा रहा है, ये दिखा रहा है कि जो वहां पे ग्राउंड है वो इतना खराब हो चुका है, इतना अनफर्टाइल है, इतना खराब ग्राउंड है कि वो रॉकी और बैडलैंड है। ये ये प्लेस खेती लायक नहीं है। जैसे करते हैं ना पपड़ी उखड़ जाना, धूप पड़ती है, वहां की जो सॉइल है इतनी हार्ड एंड क्रस्टी है ऊपर से कि ऊपर की पपड़ी छूट जा रही है, ऐसे ऐसे मिलेगी, है ना, ऐसे टेढ़ी मेढ़ी मिलेगी, ऐसे से करते हुए दिखाई देगी, ऐसे लगेगा कि किसी ने क्या किया, स्क्वायर बॉक्सेस बना दिए दोनों तरफ। तो ये पहचान होगी व्हाइट लैंड पे, मतलब यहां पर आप कोई खेती वाला काम नहीं कर पाएंगे क्योंकि सॉइल है ही नहीं वहां पर, ठीक है ना, इतना रफ ग्राउंड है वहां पर। और आता है येलो कलर, यस यही है खेती करने वाली सबसे इंपॉर्टेंट लैंड, जहां अगर surveymap में येलो कलर है, ग्रीन नहीं येलो कलर मिक्स मत करना, अगर अगर येलो कलर है समझ जाओ वहां पे खेती सबसे मेन ऑक्यूपेशन है, एग्रीकल्चर वहां हो रहा है। और अगर ब्राउन कलर मिलेगा surveymap में, किस किस जगह ब्राउन कलर मिलेगा, तो सैंड ड्यून्स मिलेंगे ब्राउन कलर के, और कॉन्टूर तो ब्राउन कलर की लाइंस होती हैं। सैंड ड्यून्स कुछ इस तरीके से दिखते हैं, देखेंगे सैंड ड्यून्स मतलब रेत का टीला, क्या रेत के पहाड़, देखिए मैं बना रहा हूं आपके ऐसे से dot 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 brown colour मिलेंगे। अगर मैप में कहीं पास पास दिखेंगे तो समझ जाइएगा ऐसा ब्राउन डॉट जो दिख रहा है ये सैंड ड्यून्स है। आपने देखा होगा रेगिस्तान में ऐसे सैंड के पहाड़ बन जाते हैं और ये हवा की दिशा से चेंज होते रहते हैं, जैसे जैसे विंड डायरेक्शन चेंज करती है वैसे सैंड ड्यून्स भी अपनी डायरेक्शन चेंज करते हैं। सैंड ड्यून्स ब्राउन कलर के। नेक्स्ट आता है red colour. Red colour roads के लिए रूप में आएंगे, बिल्डिंग्स में आएंगे, है ना, मार्किंग्स में आएंगे, जो आपकी कॉन्टूर लाइंस होती हैं उसमें भी बहुत जगह क्या होगा, उसका इस्तेमाल होगा। आइए अब आपको ले चलते हैं स्केल्स की तरफ। surveymap में स्केल का बहुत इस्तेमाल होता है। सर स्केल का, हाँ, पूरा मैप जो है वो एक्चुअली मिनिएचर फॉर्म में है ना, नहीं समझे आप? आपका जो मैप है वो तो बहुत बड़ी एरिया को रिप्रेजेंट कर रहा है, पर आपने उस बड़ी एरिया को क्या कर दिया है, एक कागज में, एक छोटे से कागज में कर दिया है। तो आपको रियल प्लेस को, एक्चुअल लैंड को मैप में छापना है ना, तो that is why we need a scale. तो स्केल क्या बताता है? स्केल एक तरह का रेशियो होता है। रेशियो मतलब होता है कंपैरिजन। किसका comparison? Distance on map to distance on ground. समझ गए? स्केल क्या बताता है? स्केल एक रेशियो होता है डिस्टेंस ऑन मैप, मैप में वो प्लेस की डिस्टेंस क्या है और उसका डिस्टेंस ऑन एक्चुअल ग्राउंड क्या है, इसके रेशियो को कहते हैं। इसका मतलब है ऊपर वाली वैल्यू, पहली वैल्यू क्या बताती है मैप में। अगर कोई प्लेस वन, देखिए ध्यान से, यहां पे लिखा रहा है वन और यहां दिखा रहा है फिफ्टी थाउजेंड। ये नंबर याद कर लीजिए क्योंकि यही हमारे सर्वे मैप्स में, पूरे टोपोग्राफिकल मैप में यही रेशियो अप्लाई होने वाला है। आपके जो बुक में आप मैप देखिए, surveymap के नीचे बना हुआ मिलेगा आपको, ये स्केल बना हुआ मिलेगा। तो ये वन सेंटीमीटर मैप का एक्चुअल ग्राउंड में पचास हजार सेंटीमीटर के बराबर है। नंबर याद कर लीजिए, ठीक है। तो स्केल तीन तरीके से रिप्रेजेंट की जा सकती है, जैसे मैं लिख रहा हूं, पहला है स्टेटमेंट के रूप में। स्टेटमेंट में मैंने लिख दिया one centimetre is equal to fifty thousand centimetre. तो ये जो पहला वन सेंटीमीटर है वो डिस्टेंस ऑन दी मैप है, ये दूसरा फिफ्टी थाउजेंड सेंटीमीटर है वो distance on the actual ground है। मतलब मैप का एक सेंटीमीटर, जो प्लेस मैप में एक सेंटीमीटर दूर है, एक्चुअली वो पचास हजार मीटर, सॉरी पचास हजार, हाँ मैप में एक मीटर तो पचास हजार मीटर, और मैप में एक सेंटीमीटर तो एक्चुअल ग्राउंड में पचास हजार सेंटीमीटर। दूसरा है लीनियर और ग्राफिक स्केल। इसमें क्या बना होता है, आपको देखेंगे ऐसी बड़ी सी स्केल बनी होगी, उस स्केल में यहां पर कलर्ड मार्क्स लगे होंगे, कलर बना होगा, हाँ कुछ कलरिंग की गई होगी ऐसे ऐसे करके, और इसमें नंबर लिखा होगा, इसमें नंबर लिखा होगा कलरिंग करके, ठीक है। ये जो स्केल है इसका नाम है लीनियर या ग्राफिक, आप इसमें ग्राफ की स्केल देख पाएंगे। और तीसरा और आखिरी है, तीसरा तरीका, तीन तरीके से स्केल मेजर की जाती है, नाम है आरएफ। आरएफ रेशियो होता है कुछ इस तरीके से, वन is to fifty thousand, देखा। तो ये तीन तरीके से स्केल्स दिखाई जा सकती हैं। जो आरएफ है वो रेशियो में रिप्रेजेंट की जा रही है, ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन। पहला नंबर हमेशा क्या बताएगा, डिस्टेंस ऑन मैप, और दूसरा number distance on the ground. Clear है? आइए आगे बढ़ते हैं, कुछ सेटलमेंट्स की बात करते हैं। सेटलमेंट, हाँ हाँ, जहां पर ह्यूमन ड्वेलिंग्स हैं, जहां पर इंसान रहते हैं। मैंने आपके लिए पूरा सर्वे शीट, यस, पूरा इंटरप्रिटेशन ऑफ टोपोग्राफिकल मैप आज ही फिनिश कर देना, इसीलिए कुछ भी मिस मत करना। इसमें कुछ भी मिस कर दोगे गारंटी है तुम्हारे नंबर कट जाएंगे, वरना दस मार्क तुम्हारे आज पक्के हैं। हर कुछ आपको यहीं मिल जाएगा, कहीं भी आपको बुक कुछ भी टर्न नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि हम हर कुछ, everything that is in the survey map is being explain, हर कुछ यहां एक्सप्लेन कर देंगे आपको। कहीं कुछ, इवन जो सिंपल लैंग्वेज में लिख रहा हूं, ये सारा कुछ जितना भी डिजी बोर्ड में लिख रहा हूं आपके लिए, सब कुछ तुम्हें दे दूंगा। हाँ, हमारे टेलीग्राम चैनल को अगर ज्वाइन नहीं किया है तो उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे देंगे, वहां से ज्वाइन कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल पे ये सारा शेयर कर दूंगा। बस इसको अच्छे से पढ़ लेना है, बस आपका पूरा टोपोग्राफिकल मैप खत्म सिंपल लैंग्वेज में, और आप उसको फिर लगा पाएंगे। चलिए बात करते हैं सेटलमेंट्स की, जहां कलेक्शन ऑफ ह्यूमन ड्वेलिंग्स हो। ड्वेलिंग्स मतलब घर, जहां हमारे घर हैं एक साथ, उसका कलेक्शन है, उसको सेटलमेंट कहते हैं। जैसे हमारी कॉलोनी हमारा सेटलमेंट है, हमारे बहुत सारे फ्लैट्स, मकान, घर आसपास है ना, इसको रेड रंग से रिप्रेजेंट किया जाता है। किससे रिप्रेजेंट करते हैं सेटलमेंट्स को? रेड बॉक्सेस से। रेड रेड बॉक्स बने होंगे। कैसे बॉक्स बने होंगे? स्क्वायर या रेक्टेंगुलर बॉक्स बने होंगे। कुछ दिखाऊं आपको? चलिए पहला दिखाते हैं लीनियर या रिबन पैटर्न्ड सेटलमेंट। इसमें क्या होता है, ज्यादातर कहीं पर अगर कोई रोड हो, हाँ ये कोई रोड जा रही है, इसकी पहचान है रेड कलर की होती है रोड, इसके दोनों तरफ, जरूरी नहीं है कि आमने सामने हो, पर इसके दोनों तरफ ऐसे रेड रंग के स्क्वायर या रेक्टेंगुलर बॉक्स मिलेंगे, जो इंडिकेट करता है लाइन। अब वो लाइन कोई रोड हो सकता है, यहां पर हाउसिंग या ड्वेलिंग्स कहां पर है, अलोंग दी बोथ साइड, तो हाउसेस अलोंग अ लाइन। अब वो लाइन किसकी है? मैंने कहा लाइन है रोड की, रेलवे ट्रैक की, ठीक है, कोई और वाटर बॉडी की, ठीक है ना। अगर दोनों तरफ है तो उसे लीनियर या रिबन सेटलमेंट कहते हैं। ये जो बीच में आप देख रहे हैं ये एक कार्ट ट्रैक है। क्या है? कार्ट ट्रैक, बैलगाड़ी से चलने वाला रास्ता, और इसके दोनों तरफ घर बने हुए हैं, मतलब सड़क बनी हुई है, सड़क के इधर मकान, सड़क के उधर मकान, सड़क के इधर मकान, सड़क के उधर मकान। अरे हमारा आपका मकान तो देखिए ऐसे ही बना हुआ है, क्या कहते हैं, गलियों में जो मकान बना होता है वो यही है। फिर आते हैं लीनियर के बाद आते हैं डिस्पर्स्ड सेटलमेंट, स्कैटर्ड सेटलमेंट। ये मकान स्प्रेडेड होते हैं। क्या होते हैं? स्प्रेडेड अपार्ट होते हैं। मतलब ये जो मकान दिखेंगे आपको, दे आर स्प्रेडेड अपार्ट और far away from each other. कैसे दिखेंगे आइए दिखाते हैं। रेड रंग के बॉक्सेस होंगे, क्या रेड रंग के बॉक्सेस होंगे, और ये रेड बॉक्सेस कोई फिक्स्ड डायरेक्शन में नहीं होंगे, होंगे तो दूर दूर होंगे। दिख रहा है आपको? हाँ हाँ, थोड़ा रेड कलर कम दिख रहा होगा, पर फिर भी आप जूम करके देखिए तो आपको दिखेगा कि ये ये जो पैटर्न है ये डिस्पर्स्ड या स्कैटर्ड है। क्यों ऐसा होगा, वहां पे डिस्पर्स्ड क्यों होंगे? क्योंकि वहां पे लैंड क्या होगी, या तो लार्ज क्वांटिटी में अवेलेबल होगी और या तो वो एक हैबिटेबल प्लेस नहीं है, बहुत सूटेबल प्लेस नहीं है, ठीक है ना, इसीलिए वहां लोग क्या करते हैं, कम रहते हैं, वहां सेटलमेंट्स कम है, लोगों की ड्वेलिंग्स दूर दूर है, ठीक है। आते हैं और आगे बढ़ते हैं। रेडियल, रेडियल ड्रेनेज भी पढ़ा था हम लोग ने, और रेडियल क्या है, सेटलमेंट भी है। अक्सर किसी बड़े टैंक, किसी बड़े वाटर बॉडी के आगे भी आसपास क्या होता है, ऐसा है। इसकी पहचान क्या होती है, ये जो लाइंस बनी है ना, ऐसा लगेगा स्टार लाइक है ये लाइंस। अब इन लाइंस के, इस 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 स्ट्रीम के, ये जो ब्लैक रंग की लाइंस होंगी, ये इन स्ट्रीम्स के दोनों तरफ आपको स्क्वायर बॉक्सेस, रेक्टेंगुलर बॉक्सेस मिलेंगे। इनका नाम है रेडियल पैटर्न या स्टार पैटर्न, ठीक है। वैसे स्टार तो आप लोग भी हैं, क्या कहते हैं, S T A R, S T A R, star pattern. चलिए याद आ गया। तो रेडियल पैटर्न है, स्टार पैटर्न है, ये कॉमन आपको उन जगहों पे मिलेगा जहां पर मैंने कहा रेडियल पैटर्न का ड्रेनेज भी होगा, और ये थोड़ा कम है आपके सर्वे शीट्स में। ये सबसे ज्यादा मिलने वाला ड्रेनेज पैटर्न न्यूक्लिएटेड, जैसा नाम है न्यूक्लिएटेड मतलब क्लस्टर्ड। क्या मतलब क्लस्टर्ड? मतलब grouped together, grouped in one place. यहां पर बहुत सारे सेटलमेंट्स आपको किसी एक ही प्लेस पर दिखाई देंगे। आपको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के छोटे बड़े रेड बॉक्सेस पास में मिलते हुए नजर आएंगे। आप देखेंगे कि खूब सारे ऐसे होंगे। क्या इंडिकेट करेगा ये? ये दिखा रहा है कि घर पास पास में है, सटे सटे हुए हैं, एक छत से दूसरे छत कूद के चले जाओ, ठीक है। या ये दिखा रहा है कि यहाँ पे पॉपुलेशन डेंस है, यहाँ बहुत सारे लोग एक साथ मिल के रहते हैं, ठीक है। इसे कहते हैं न्यूक्लिएटेड सेटलमेंट। आपके मैप में सबसे कॉमन, सबसे कॉमन सेटलमेंट यही मिलेगा आपको, न्यूक्लिएटेड सेटलमेंट। चलिए चारों टाइप के सेटलमेंट देख लिए, आइए ऑक्यूपेशन समझते हैं। ऑक्यूपेशंस मतलब होता है लोग क्या-क्या काम करते हैं। अगर ग्रीन कलर आपके मैप में ज्यादा है तो समझ जाइएगा फॉरेस्ट्री वहां का मेन ऑक्यूपेशन है, वो भी खास करके डार्क ग्रीन। ग्रीन हो तो कौन सा? डार्क ग्रीन वाला, क्योंकि डार्क ग्रीन होगा तो आप समझ जाइए कि वहां के लोग फॉरेस्ट्री करते हैं। पर अगर लाइट ग्रीन होगा, ग्रीन में भी अगर लाइट ग्रीन होगा तो समझ जाइएगा वहां पे शीप रियरिंग मेन ऑक्यूपेशन है। क्यों शीप रियरिंग, कैटल रियरिंग क्यों मेन ऑक्यूपेशन है? क्योंकि जहां पर लाइट ग्रीन है वहां पे फॉरेस्ट्री नहीं होती है, वहां पे ग्रासलैंड्स ज्यादा होते हैं, घास उगती है, ऑर्चिड्स होते हैं, तो वहां पे sheep rearing, cattle rearing main occupation होगा, ठीक है। शीप या कैटल रियरिंग लिख दिया मैंने।
क्लियर? और जहां पे येलो मैप, अगर येलो कलर मैप में आपको दिख रहा है, बहुत लार्ज एरिया में येलो येलो कलर दिख रहा है, तो समझ जाइए वहां पे एग्रीकल्चर लोगों का मेन ऑक्यूपेशन है। और अगर surveymap में कहीं व्हाइट लैंड है, जो कि जो कि जो कि एक ऐसी लैंड होती है जहां पर कल्टीवेशन पॉसिबल नहीं है, हाँ एकदम बंजर भूमि है, एकदम काम के लायक नहीं है, पपड़ी उखड़ने लगती है, है ना, धूप में जलने सूखने लगती है लैंड, वहां पे क्वारिंग हो सकती है, वहां पे माइनिंग हो सकती है, वहां पे किल्न बनाया जा सकता है, भट्टी बनाई जा सकती है, वो लाइम किल्न हो, ब्रिक किल्न हो, वो बनाया जा सकता है, ठीक है, वहां से मिनरल माइंस निकाला जा सकता है, वो वो लैंड काम की नहीं है। और अगर ब्लू कलर दिख रहा है अगर मैप में आसपास, तो आप वहां के लोगों का ऑक्यूपेशन फिशरी से जोड़ सकते हैं, फिशरी या एक्वाकल्चर कर सकते हैं, वही पानी से जुड़े एग्रीकल्चर ऑक्यूपेशन को कहते हैं एक्वाकल्चर। आगे बढ़ते हैं, डायरेक्शन बिटवीन प्लेसेस को अगर निकालना हो तो कैसे निकालेंगे? चलिए एक क्वेश्चन डायरेक्शन से पहले कि अगर आपसे पूछें कि वेस्ट कहां है ईस्ट कहां है तो क्या बताओगे? हाँ तुमसे पूछ रहा हूं, वेस्ट ईस्ट बताओगे तो कैसे बताओगे? कोई परेशानी लेने की जरूरत नहीं है, नॉर्थ साउथ आप तुरंत बता देते हैं कि ऊपर है नॉर्थ, नीचे है साउथ, ये तो आप बता देते हैं। वेस्ट ईस्ट हमेशा भूल जाते हैं। तो बस जहां मैप रखा है वहीं सामने देखो और वहां पे वी लिख दो। क्या लिखना है? वी, वी, वी। वी मतलब, हाँ हाँ वी मतलब प्रोनाउन है, हम सब, मैं और तुम, हम लोग हो गए वी। तो बस वी डब्ल्यू ई, बस जहां मैप है मैप में बस डब्ल्यू और ई लिख दो, वी लिख दो, बन जाएगा west east. Clear? West east clear हो गया, वेस्ट ईस्ट नहीं भूलोगे। अब ये तो हो गए चार कार्डिनल डायरेक्शंस जो आपको पता है। अब इन दोनों के बीच में अगर कोई प्लेस होगी तो उसका नाम क्या होगा? North west. समझ गए क्यों? क्योंकि नॉर्थ और वेस्ट के बीच में है। पर यही प्लेस यहां चली जाए, नीचे हो जाए तो देखिए साउथ और वेस्ट के में प्लेस होगी बीच में तो साउथ, ओ, ओ साउथ और ईस्ट के बीच में प्लेस होगी तो इसका नाम हो जाएगा साउथ ईस्ट। क्लियर है? और यहां पे देख लीजिए, यहां पे भी चार डायरेक्शन बन रही थी, दो डायरेक्शन और बन रही है। ये जो सेंटर से जा रही है लाइन, ये सेंटर हो जाएगा। ये जो है नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ और ईस्ट के बीच में प्लेस है नॉर्थ ईस्ट। सिमिलरली यहां पर है साउथ और वेस्ट के बीच में साउथ वेस्ट। आपको याद होगा साउथ वेस्ट मानसून, याद आया? साउथ वेस्ट मानसून हमारे देश में आता है ना, इंडिया में, जो हमें रेनफॉल देता है साउथ वेस्ट, साउथ और वेस्ट के बीच में। क्लियर? चलो आठ कार्डिनल डायरेक्शंस हैं, आइए इसका अब यूज करते हैं। आइए अब इसके बेसिस पे क्या करते हैं, आपको ओ, ओ पहले आठ कार्डिनल डायरेक्शन तो दिखा दिया, अब आपको किसी डायरेक्शन ऑफ प्लेस पहले बताते हैं, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल ग्रुप में बनाते हैं, आपको दो प्लेस दिखाते हैं। ये एक सेटलमेंट है, नाम है दौरा, ठीक है।
नाम दे दिया मैंने इसका D A U R A, दौरा, और यहां पे दे दिया एक देवी टेम्पल। क्या दे दिया? देवी टेम्पल। क्लियर है? चलिए क्लियर हो गया। अब आपसे पूछ रहा है what is the direction of Daura from Devi temple. तो आपको कीवर्ड पकड़ना है। पहली चीज है डायरेक्शन किसका निकालना है? दौरा का, ठीक है, और कहां से निकालना है? देवी टेम्पल। सबसे आसान तरीका तो यह है कि उन दोनों प्लेसेस पे पहले सर्कल बना दीजिए। क्या बना दीजिए? दोनों प्लेसेस पे सर्कल, ताकि उसका सेंटर मिल पाए। अब देवी इस टेम्पल कोई एक पॉइंट तो है नहीं, इसीलिए इसका पॉइंट बनाने के लिए क्या करेंगे, इस पे एक सेंटर खोजेंगे। आपको सेंटर मिल जाएगा, सेंटर मिल गया। उसी तरह से दौरा को भी क्या करेंगे, एक सेंटर खोजेंगे, सेंटर मिल गया दौरा का भी। जहां दोनों के सेंटर मिल गए, अब दोनों के सेंटर को स्केल से ज्वाइन कर दीजिए। क्या करिए, take a scale and join the centre. याद रखिएगा यूज स्केल। surveymap में दो प्लेसेस जिनका डायरेक्शन पूछा गया है, दोनों का सेंटर निकालने के लिए सर्कल बना करके, ऐसा सर्कल बनाइएगा कि वो पूरी एरिया उसके अंदर आ जाए और उसमें प्लस पॉइंट बन जाए। अब क्या करना है आपको, अब आपको खड़ा क्या होना है, देखिए फ्रॉम लिखा है, फ्रॉम का मतलब होता है से, तो आपको महसूस करना है कि आप देवी टेम्पल पर हैं। You have to think कि तुम कहां खड़े हो, कहां पे खड़े होना है, जहां पर हो, देवी टेम्पल पर हो। तो देवी टेम्पल बन गया, बन गया देवी टेम्पल। अब देवी टेम्पल पे जो प्लस बनाया उसको बड़ा कर दिया, ऑब्वियस सी बात है ये ऊपर नॉर्थ है, यहां वेस्ट है। अब आपको साफ साफ दिख रहा है कि ये प्लेस कहां पर है, north west. So your answer is Daura is. हाँ, बच्चे कई बार क्या करते हैं, इसमें मिस्टेक कर देते हैं, ध्यान समझिएगा। Daura is north west from Devi temple, ये आपका आंसर होना चाहिए, राइट फुल स्टेटमेंट। क्योंकि आप जहां पर खड़े हो, जहां पर फ्रॉम है, वहां पर जाकर के क्या करना है आपको, ऐसे प्लस करके कार्डिनल डायरेक्शन में चेंज करना है और फिर डायरेक्शन निकालनी है जिसकी पूछी गई है। क्लियर है? अब डायरेक्शन नहीं भूलेंगे। चलिए अब डायरेक्शन तो नहीं भूलेंगे, अगर आपको डिस्टेंस पूछ लेगा तो आइए डिस्टेंस भी देख लेते हैं। इसी क्वेश्चन में डायरेक्शन के साथ साथ डिस्टेंस भी देख लेते हैं। अब अगर आपको डिस्टेंस मेजर करना है तो डायरेक्ट डिस्टेंस क्या चीज? डायरेक्ट डिस्टेंस, जिसको कहते हैं डिस्टेंस एज क्रो फ्लाइज। क्या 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 sir? Distance as crow flies. जैसे कौवा उड़ता है तो एक प्लेस से उड़ता हुआ सीधे चला दूसरी प्लेस चला जाता है ना, कि वो गली गली के हिसाब से मुड़ता है, चौराहा आता है, गली आती है तो मुड़ता रहता है, ऐसा तो करता नहीं है। तो उसे कहते हैं क्या? डायरेक्ट डिस्टेंस या डिस्टेंस एज क्रो फ्लाइज। तो अगर डायरेक्ट डिस्टेंस पूछा है तो फिर वही करेंगे। आपसे कह रहा है आप क्वेश्चन में what is the distance, question change कर दिया मैंने, what is the distance of Daura from Devi temple. तो मैंने कहा डायरेक्ट डिस्टेंस निकालना है। क्या निकालना है? डिस्टेंस। ठीक है, तो डिस्टेंस के लिए भी यही सेम फिनोमेना करना है, यही सेम टेक्निक करनी है। पहले दोनों का सेंटर निकाल देना है, सेंटर निकालने के लिए उसको एनसर्कल करना है, प्लस बनाना है, दोनों के सेंटर को ज्वाइन करना है और स्केल से मेजर कर देना है। क्या? मेजर बाय रूलर या स्केल। ठीक है, इस डिस्टेंस को मेजर कर लेंगे, इस डिस्टेंस को मेजर कर लेंगे। ठीक है, अगर आपका डिस्टेंस आया लेट्स अज्यूम 10 सेंटीमीटर, आप क्या लिखेंगे? आप लिखेंगे therefore 2 centimetre is equal to 1 kilometre, so therefore 10 divided by 2 that is 5 kilometre. आपका आंसर आएगा distance of Daura and Devi temple through direct distance is 5 kilometre. Distance measure कर लेंगे, क्लियर हो गया कैसे डिस्टेंस निकालेंगे। पर ये डिस्टेंस जो है ये डायरेक्ट डिस्टेंस है, स्ट्रेट डिस्टेंस है। अगर क्वेश्चन चेंज कर रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, इसी क्वेश्चन में अब मिटा रहा हूं उसको, ध्यान से देखिए, मैं रबड़ से मिटाता हूं अपने। चलिए अब ध्यान से देखिए, अब कह रहा है डिस्टेंस तो निकालना है, ध्यान से सुनिएगा क्वेश्चन, क्वेश्चन चेंज करने जा रहा हूं। कह रहा है डिस्टेंस तो निकालना है but distance through the cart track. क्या कहना है? Find the distance through cart track. ये सर कार्ट ट्रैक क्या होता है? अरे भाई जो बैलगाड़ी का रास्ता अगर गया होगा इन दोनों के बीच में, सर वो कैसे मिलेगा? एक रेड रंग की कर्व्ड लाइंस बनी होंगी। ठीक है, ये रेड रंग की लाइन होगी, मैं बना ही देता हूं रेड कलर से। चलिए मैं बना देता हूं रेड कलर से, ये देखिए कुछ ऐसे जाती हुई नजर आएगी। ये मिल गया, मिल गया। ध्यान से देखिए, अब आपको क्या करना है, थ्रेड की जरूरत पड़ेगी। अब दिस डिस्टेंस को कार्ट ट्रैक को मेजर करना हो या और कोई ट्रैक हो, पैक ट्रैक हो सकता है। अब डायरेक्ट डिस्टेंस नहीं है, डायरेक्ट डिस्टेंस में तो आपने सेंटर सेंटर को स्केल से जोड़ा, रूलर से मेजर कर दिया, अपॉन टू कर दिया। इस बार क्या करेंगे, इसको इसको मेजर बाय थ्रेड करेंगे। क्या करेंगे, मेजर बाय थ्रेड करेंगे। इस पर थ्रेड रखेंगे, तागा रखेंगे। स्कूल में थ्रेड मिलता है बोर्ड के पेपर में, टेंशन मत लीजिए, आपको थ्रेड मिलेगा। थ्रेड यहां पर रखिएगा, थ्रेड इस पर रखते जाइएगा, इसके ऊपर थ्रेड रखते जाइएगा, धीरे धीरे करके थ्रेड रखिएगा। यहां पर थ्रेड रखते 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 जितनी थ्रेड आ रही है उसको थ्रेड को स्ट्रेच कर लीजिएगा और फिर फिर यूज रूलर, रूलर यूज करिए, उसको थ्रेड को रूलर के सामने स्ट्रेट कर दीजिए और जो डिस्टेंस आएगा सेंटीमीटर में डिवाइड बाय टू कर दीजिएगा। जो भी डिस्टेंस आएगा आप सेंटीमीटर में आएगा उसको डिवाइड बाय टू कर दीजिए, जो आपका आंसर आएगा वो किलोमीटर होगा। क्लियर है? समझ में आ गया? हाँ बोलो भाई, यस करो अगर समझ में आ गया है तो। हाँ लाइक भी कर सकते हो क्योंकि मैं पूरा एनर्जी के साथ इसको पूरा फिनिश करूंगा। क्या कहते हैं, समझ में आ गया? दोनों तरह के डायरेक्शन समझ में आ गए आपको, डायरेक्ट डायरेक्शंस भी आ गया, डायरेक्ट डिस्टेंस निकालना है और डिस्टेंस थ्रू कार्ट ट्रैक। चलिए अब आपको ले चलते हैं इसमें फाइनली कुछ कॉमन सिंबल्स, कुछ कॉमन सिंबल्स आपको हमेशा पता होने चाहिए, आपको आता चाहिए कि ये कॉमन सिंबल्स क्या क्या हैं। कॉन्टूर के सिंबल्स तो बताने की जरूरत है नहीं, ठीक है। इसमें हम आपको सिंबल्स बता रहे हैं, ये सिंबल्स आपको दिए होते हैं। हाँ मैं कह रहा हूं आपके सर्वे जो मैप दिया रहेगा उसमें सिंबल्स दिए रहेंगे, पर ये सिंबल आपको पहले से ही आने चाहिए, ठीक है। ये आपको बहुत जरूरत पड़ेगी इसकी। रेड कलर में आपको मिलेगा, क्या मिलेगा? ऐसा dot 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 dot. कौन सा कलर बोला मैंने? रेड मिलेगा। रेड रंग का डॉट मिलेगा आपको और इस डॉट में कुछ ऐसा निशान मिलेगा। ये है आपका फुटपाथ। फुटपाथ तो आप जानते ही हैं, सड़क के साइड में होता है जहां पे पैदल यात्री चलते हैं। डॉट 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 होगा रेड कलर का, जहां पे पैदल यात्री चलते हैं उसे फुटपाथ कहते हैं। रेड कलर, ये रेड कलर है, ध्यान दीजिएगा। और अगर यही रेड कलर होगा और ऐसे ऐसे बना होगा, याद रखिए ये कर्व हो सकता है, टेढ़ा मेढ़ा हो सकता है, और ऐसे डैश बना होगा तो ये बन जाएगा पैक ट्रैक। ये क्या होता है सर? पैक मतलब खच्चर, मतलब पैक एनिमल्स, जैसे जैसे आपने वो खच्चर नाम सुना है ना, गधा, डोंकी, एसेस, ये सब जो होते हैं पैक एनिमल्स होते हैं, बोझा उठाने वाले एनिमल्स होते हैं। इनके लिए पगडंडी टाइप का रास्ता होता है, साइकिल चल सकती है इसमें, इसमें कार नहीं चला पाएंगे पैक ट्रैक में, बहुत पतला रास्ता होता है, पेड़ों झाड़ियों के बीच से निकल जाता है। ये पैक एनिमल्स के लिए रास्ता होता है, गांव में मिलेगा, पहाड़ी एरिया में मिलेगा ये पैक ट्रैक। और अगर इसी में लाल रंग का कंप्लीट रास्ता है, रेड रंग का कंप्लीट मिलेगा तो ये कार्ट ट्रैक हो जाएगा, C A R T, cart track. ये बैलगाड़ी जितना चौड़ा रास्ता है। कार्ट होता है गाड़ी जो बैल के पीछे या घोड़े के पीछे लगाई जा सकती है, जिसमें पहिए लगे होते हैं, है ना, उस गाड़ी की बात कर रहे हैं। कार्ट ट्रैक, तो कार्ट चलाने का ट्रैक है ये, थोड़ा चौड़ा है। ये पैक ट्रैक बहुत पतला होता था, मैंने कहा था इसमें साइकिल चल सकती है, कार नहीं, इसमें कार चल सकती है बहुत आराम से। बट मैंने कहा था ये कार चलाने वाला रास्ता नहीं है, कच्चा रास्ता है, उबड़ खाबड़ रास्ता है, सीमेंटेड नहीं है, या कहें उसमें गिट्टी नहीं पड़ी हुई है, ठीक है। ये कार ट्रैक है, कार ट्रैक से थोड़ा बेटर रास्ता होता है ये। ऐसा आपको टूटा हुआ रेड रेड लाइन की डबल लाइन दिखाई देगी, आपको स्ट्रेट स्ट्रेट दिखाई देगी। ये अनमेटल्ड रोड है, हालांकि ये सारे अनमेटल्ड की कैटेगरी में आते हैं, पर अनमेटल्ड अगर दो पैरेलल लाइन रेड कलर की मिलेगी तो ये अनमेटल्ड रोड है। और अनमेटल्ड रोड मतलब वो सड़क जिसमें चाक के पत्थर बिछा दिए गए हैं, जैसे कुछ गली वली भी टाइप के इलाकों में आपका जहां घर है वहां अगर पक्की सड़क नहीं है तो सरकार ने वहां पे चकोर चकोर पत्थर बिछा दिए हैं। क्या कहते हो, चकोर चकोर या अलग अलग डिजाइनदार के डमरू शेप के पत्थर बना दिए गए हैं, बिछा दिए यहाँ के कॉलोनियों में। वो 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 अनमेटल्ड रोड है। जहां डांबर रोड है, जहां सीमेंटेड रोड है, वो मेटल रोड है। और उसको पहचाना सबसे आसान है। ऐसी दो पैरेलल रेड लाइंस मिलेगी, दो पैरेलल रेड लाइंस मिलेगी, हम इसे कहेंगे मेटल्ड रोड। ये पक्की सड़क है और आप जितने भी हाईवेज में जाएंगे, जितने भी सड़कों में, घर के बाहर जब आप मेन रोड पे चले आते हैं, वो सब पक्की डांबर रोड है, मोटी मजबूत पक्की सड़क है जहां पे ट्रक सब अब चल सकती है। ये दो पैरेलल लाइंस के रूप में दिखाई देगी। ये कॉमन रोड्स हैं, आपको दिखेंगी, ठीक है। ये सिंबल आने चाहिए। और क्या आपको आना चाहिए, रेलवे ट्रैक का सिंबल तो आपको पता ही है, रेलवे ट्रैक आप जानते ही हैं। रेलवे ट्रैक ब्लैक कलर का मिलने वाला है आपको, ठीक है। रेलवे ट्रैक मिल जाएगा आपको। हो सकता है कहीं कुछ सिंबल लिखे हो, पीएस लिखा हो, पुलिस स्टेशन लिखा हो, डाक बंगलो लिखा हो, नदी लिखा हो, मतलब वही ड्राई स्ट्रीम लिखा हो, ये सब वर्ड लिखा मिल सकता है। So this brings to the end. हाँ वैसे मैंने आपको ये ब्लू कलर का ट्रैक दिखाया था आपको, एक एक बस दिखा के बस फिनिश करते हैं। अगर आपको ब्लू कलर का ऐसा मिल जाए, डार्क ब्लू, पूरा ब्लू मिल जाए, तो ये समझ जाइए लाइंड पेरिनियल वेल है, मतलब ये ऐसा वेल है जिसमें साल भर पानी रहता है। और अगर ये क्या मिले आपको, ब्लू कलर का ना मिले, व्हाइट कलर का मिले और अंदर डॉट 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 हो ब्लैक कलर के, तो ये समझ जाइए ये ड्राई वेल है। क्या? क्योंकि ब्लैक कलर का है, अंदर डॉट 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 है, तो समझ जाइए ड्राई वेल है। और टैंक मैंने कहा बहुत कॉमन मिलेगी टैंक आपको, टैंक तो बहुत जगह ऐसे टेढ़ी मेढ़ी शेप की मिलेगी आपको, टैंक मिलेगी बहुत जगह मिलेगी। ज्यादातर ये ड्राई होती है, है ना, क्योंकि इसमें black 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 dot बढ़ाओ, कई शेप कैसे राउंड राउंड किसे मिलेगी, ये सब टैंक है जो कि बताती है कि कैसे हम लोग इरिगेशन करते हैं। वहां पे इरिगेशन का पता करना हो फार्मिंग का तो इससे पता चल जाता है।
So this brings to the end of the entire topographical maps. सब कुछ यहीं फिनिश हो गया है। अपने नोटबुक अपने साथ तैयार कर लिया होगा तो जरूर जरूर आपको हेल्प करेगा। एंड यस, ये सारा नोट्स मैं शेयर करने वाला हूं आपको हमारे इसी यस टेलीग्राम चैनल पर, जहां आप मेरे साथ हैं। नहीं है तो please do not forget to join it. Bye, God bless you. चलिए मिलते हैं आपके अगले लेसन्स में।